टूल में क्या करते हो, जैसे अब मैंने नाउन पे क्लिक किया तो ये सारी नाउन दिखा देगा, तो ये आपको ग्रामर इंप्रूव करने में मदद कर सकता है। मुझे chrome browser बहुत पसंद था, लेकिन ये ब्राउज़र का अपडेट आने के बाद मैंने उसको छोड़ दिया है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ इसके किन फीचर्स के कारण मैंने chrome browser को छोड़ा, और ये है अपना best browser Microsoft Edge. लेकिन इसके क्या-क्या फीचर हैं जो मुझे बहुत पसंद आए, जिसके कारण मैंने अपने पुराने ब्राउज़र को छोड़ दिया। तो सबसे पहला फीचर जो है वो कि ये आपको बोल के बताएगा। जैसे अब मैं साइट पे गया और मेरा पढ़ने का मन नहीं है कि ये क्या इतना सारा लिख रखा है, ओके, तो मैं जाऊंगा अपने मेन्यू में और रीड अलाउड या कंट्रोल शिफ्ट और यू पे क्लिक कर दूंगा, तो ये बोल के बताने लग जाएगा कि क्या है भाई इस पेज में। जहाँ भी मैं क्लिक करूंगा वहाँ से बोलना स्टार्ट कर देता है। अब बीच में अगर कहीं क्लिक करूंगा तो ये वहाँ से बोलना स्टार्ट कर देगा। आप वॉइस ऑप्शन में जाके इसकी स्पीड को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर हिंदी में आर्टिकल है तो यहाँ पे आप हिंदी जो ऑप्शन है लैंग्वेज में वो भी चूज़ कर सकते हैं। चूज़ वॉइस पे क्लिक करके आपको बहुत सारे वॉइस के ऑप्शन मिल जाएंगे। तो ये मेरे को बड़ा अच्छा लगता है। मुझे कभी कभी पढ़ने का मन नहीं होता है तो डायरेक्ट मैं इसको ऑन करता हूँ और ये मुझे बोल बोल के सारी चीज़ें बता देता है। तो पहला फीचर तो था ये। यहाँ से आप पॉज कर सकते हो और यहाँ से क्लोज कर सकते हो। और जो दूसरा फीचर है वो है इसका जो कैप्चर करने का। जैसे ही आप कंट्रोल शिफ्ट और एस दबाते हो तो ये वेब कैप्चर करता है। जैसे आपको ये एरिया पसंद आ गया कि भाई ये होना चाहिए, तो आप उसको ऐड नोट पे क्लिक करेंगे और ये आपका यहाँ पे आ जाएगा। इस पे आप ड्रॉ भी कर सकते हो, कुछ भी चाहो वो, और इसको आप एज ए पिक्चर सेव कर सकते हो। ये स्क्रीनशॉट से अलग है क्योंकि इसमें आपने पूरा जो सीन है वो कैप्चर नहीं किया, तो ये आपको मदद करेगा कि कई बार थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है और हमें पूरा कैप्चर करना पड़ता है, तो इससे आपकी मेमोरी भी बचेगी और ये काफ़ी काम की चीज़ है वैसे। और ये तीसरा फीचर है इसका कलेक्शन। ये फीचर भी बहुत अच्छा है। जैसे आपने यहाँ पे स्टार्ट न्यू कलेक्शन पे क्लिक किया तो ये आपको कैटेगरी में आपको बुकमार्क यूज़ करने का ऑप्शन देता है। जैसे मैंने इस कैटेगरी का नाम रख दिया नॉलेज, और जैसे मुझे ये अब ऐड करंट पेज कर दूंगा तो ये जो वेब पेज खुला हुआ है ये इसके अंदर सेट हो जाएगा। तो ऐसे करके आप बहुत सी कैटेगरी बना सकते हो और आसानी से विजिट कर सकते हो अपने बुकमार्क किए हुए पेजेस को। और ये अच्छा तरीका है मैनेज करने का। वैसे मेरी एक सलाह है कि ये भी इतना मेरे को अच्छा नहीं लगता। यहाँ पे आप ऐड नोट भी कर सकते हो, वैसे ये काम का हो सकता है वैसे। और जो मैं यूज़ लेता हूँ, मैं क्या करता हूँ, मैं फेवरेट्स में चला जाता हूँ अपने बुक मार्क्स में इसमें, और उसके बाद मैनेज पे क्लिक करता हूँ। मैनेज पे क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ पे जो अपने मेरे जो फोल्डर वगैरह हैं वो दिखने लग जाते हैं बुक मार्क्स के।
तो यहाँ पे मैं ऐड फोल्डर पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे कुछ भी नाम दे दिया कैटेगरी का, तो वो कैटेगरी जैसे अब सेव पे क्लिक करूँगा तो उसके बाद वो ऊपर आ जाएगा। तो अब मुझे जैसे भी कोई बुकमार्क सेव करना है तो मैं जैसे यहाँ पे अब क्लिक करता हूँ तो मुझे पूछेगा कहाँ सेव करना है, तो मैं जावा जी की कैटेगरी में ऐड कर दूंगा और डन। और ये मेरे को कलेक्शन से भी बेहतर ऑप्शन लगता है, क्योंकि यहाँ से आसानी से मैं विजिट कर सकता हूँ जितने भी मेरी जो बुकमार्क्स है आसानी से। वरना पहले क्या होता था, एक जगह क्लटर हो जाता था सब चीज़ का, ऊपर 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 ऐसे ऐसे पता ही नहीं चलता था। अब लेकिन अब कैटेगरी वाइज करता हूँ तो इसने मेरी प्रोडक्टिविटी को भी बूस्ट किया है, क्योंकि मुझे, मुझे टाइम पे जो बुक मार्क चाहिए वो मिल जाता है। इसका जो चौथा फंक्शन है वो है इमर्सिव रीडर। ये बड़े काम की चीज़ है। अब जैसे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो पहला मिलेगा कि आप रीड अलाउड जो कर, कर सकते हो यहाँ से भी, लेकिन इसमें खास बात यह है कि यहाँ पे आपको एक ये मिल जाएगा, यहाँ पे आपको पता चलेगा कि कौन से वर्ड पे है फिलहाल, बड़े बड़े अक्षर में दिखेगा आराम से। ओके, इसके बाद इसमें ये ऑप्शन है दूसरा टेक्स्ट प्रेफरेंस, इसको बड़ा छोटा कर सकते हो, ब्लैक एंड वाइट कर सकते हो, बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए, टेक्स्ट स्पेसिंग कर सकते हो। और जो उसका जो बढ़िया फीचर मुझे लगता है वो है ग्रामर टूल। ग्रामर टूल में क्या करते हो, जैसे अब मैंने नाउन पे क्लिक किया तो ये सारी नाउन दिखा देगा, तो ये आपको ग्रामर इंप्रूव करने में मदद कर सकता है। ये वर्ब दिखा दी, मतलब ऐसे करके आप अलग अलग चीज़ें देख सकते हो। ये सिलेबल्स भी दिखाता है कि कहाँ पे ये आपको मदद करता है कि मतलब एक वर्ड को कैसे बोलना चाहिए। देखिए स्ट्रेस दिखा दिया कि एवरी को कैसे बोलना है, कहाँ पे कितना स्ट्रेस, कहाँ पे स्ट्रेस डालना है वर्ड में, तो ये प्रोनाउंसिएशन में भी मदद करेगा आपके। और इसके बाद है रीडिंग प्रेफरेंस। यहाँ पे जैसे अभी एक तो ऑप्शन है कि लाइन फोकस का, जैसे अब मैं पढ़ रहा हूँ मुझे यही सामने चाहिए तो मुझे ये लाइन ये फोकस ऑन कर लेना चाहिए और इसके बाद आ जाएगा। और नेक्स्ट फीचर है इसमें ट्रांसलेट का। अब जैसे मैंने यहाँ पे हिंदी ट्रैक ट्रांसलेट करना है तो यहाँ पे क्लिक कर दिया और ये पूरा पेज ट्रांसलेट हो चुका है। आप किसी दूसरी लैंग्वेज में सिलेक्ट कर सकते हो यहाँ से, इस ऑप्शन से। अगला फीचर है इसमें पिक्चर डिक्शनरी। ये अगर आपको ऑन रहेगा तो जैसे ही आप किसी वर्ड पे लेके जाओगे तो यहाँ पे स्टिक में चेंज हो जाएगा और उससे रिलेटेड पिक्चर दिखाएगा आपको। पीपल पे पीपल की दिखा दी, एक्सप्लेन पे एक्सप्लेन से रिलेटेड दिखा दी। अब जहाँ पे स्टिक नहीं बनेगी वहाँ उस वर्ड का ये नहीं दिखाएगा। जैसे अब नीड पे बन रही है तो इसका दिखा देगा, तो नीड की ये रिलेटेड पिक्चर दिखा दी, तो ये भी बड़े काम की चीज़ है। ओके, इसके बाद अगला फीचर है इसका ऐप्स। आप किसी भी साइट को एज ए ऐप इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे install this site as app, तो आपसे पूछेगा कि क्या नाम रखना है और आपको नाम रखना है वो आप टाइप कर दीजिए और इंस्टॉल पे क्लिक कर दीजिए। इंस्टॉल पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये आपको एज ए ऐप मिल जाएगा। जैसे मैं सर्च करूँगा इसको तो ये मुझे एज ए ऐप मिल गया। तो ये एक तरीके से शॉर्टकट है और बड़े काम की चीज़ है वैसे। और ये अगला फीचर भी मुझे बहुत पसंद है, इसमें एक्सटेंशन के आप शॉर्टकट बना सकते हो। कीबोर्ड शॉर्टकट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक्सटेंशन की शॉर्टकट दिखा देगा। तो जैसे मैंने यहाँ पे डार्क रीडर है, इसका शॉर्टकट बना रखा है कि एल्ट शिफ्ट और डी। तो जैसे अब मैं दूसरी साइट पे हूँ तो मुझे एक्सटेंशन पे जाके क्लिक करने की जरूरत नहीं है। जैसे ही मैं एल्ट शिफ्ट और डी क्लिक करता हूँ और ये ब्लैक मोड में और वाइट मोड में चेंज हो जाता है। और वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर थले। Thank you, thank you भाई साहब, thank you.